Hello friend, welcome back my YouTube channel. आज हम लेके आए हैं मकर संक्रांति स्पेशल pitha fry. कल मैंने रात को ये पीठा बनाया था और आज सुबह pitha fry बनाया। ये बहुत ही कम टाइम में बन जाता है, बिना मसालों के ही बन जाता है। तो आज की रेसिपी है pitha fry, आप भी ज़रूर ट्राई करें pitha fry. ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में और झारखंड की सबसे फेमस है ये पीठा। तो हमने यहाँ पे पीठा लिया है, ये आलू के पीठा है, ये नारियल के पीठा है और ये मैंने तिल के पीठा लिए और ये है खोआ के पीठा। चार तरीके से मैंने पीठा बनाया था। तो आलू के पीठे मेरे बहुत बड़े बड़े हैं, इसे हम कट कर लेंगे दो भागों में। और जो तिल, खोआ, नारियल के पीठे हैं वो मैंने छोटे छोटे बनाया है, इसीलिए हम उसे कट नहीं करेंगे। तो आलू के पीठे को हमने कट कर लिया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई लिया है, कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लिया है। उसमें थोड़ा सा तेल और दो सूखी लाल मिर्च डाला है। आप इसमें प्याज भी ऐड कर सकते हैं, मसाला भी ऐड कर सकते हैं, बट मैं ऐसे ही बनाऊँगी। ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तेल अच्छे से गर्म करके हम पीठा को डाल देंगे और हम इसे लो फ्लेम में धीरे धीरे चलाएंगे। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, क्योंकि पीठा में हमारा पहले से ही नमक है। थोड़ा सा हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे। हल्दी पाउडर ज़रूर डालिएगा, इससे कलर अच्छा आता है, देखने में भी अच्छा लगता है। धीरे धीरे चलाएंगे। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। हाथों से इस तरह हम पानी डाल देंगे ताकि पीठा हमारा थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। कल का पीठा है, सुबह थोड़ा कड़ा हो गया है, इसलिए हम पानी डाल के थोड़ा सा इसे सॉफ्ट कर लेंगे। पानी डाल के पीठों को अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसे थोड़ा देर के लिए ढक के लो टू मीडियम फ्लेम में पकने देंगे। पाँच छः मिनट पका लेंगे और फिर से हम इसे चलाएंगे। ये pitha fry बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड। आप अगर पीठा बनाए हो और बच गया है तो पीठा को ज़रूर फ्राई करके खाइए। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, गर्मा गर्म खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। और आज का ये pitha fry recepie आपको अगर पसंद आए तो वीडियो को कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें। मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो pitha fry हमारा रेडी हो चुका है, अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। मकर संक्रांति में आपने क्या बनाया फ्रेंड, कमेंट करके ज़रूर बताएं। और ये pitha fry की रेसिपी आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए, ये बहुत ही खाने में टेस्टी लगता है।